किसान भाइयों, गेहूं की फसल से बम्पर उत्पादन लेने के लिए हमें किसी अच्छी वैरायटी का सिलेक्शन करना चाहिए, क्योंकि किसान भाइयों जब हम गेहूं की फसल को लगाते हैं और किसी अच्छी वैरायटी का हम सिलेक्शन करते हैं, अच्छी वैरायटी का चुनाव करते हैं, तो हम गेहूं की फसल से रिकॉर्ड पैदावार ले सकते हैं, कम से कम लागत में हम अच्छा उत्पादन ले सकते हैं किसान भाइयों, क्योंकि वैरायटी के ऊपर ही निर्भर करती है गेहूं की पैदावार। आप किसी भी फसल को देख लीजिए, यदि हम वैरायटी का सिलेक्शन अच्छे तरीके से कर रहे हैं तो हम उससे शानदार बढ़िया उत्पादन ले सकते हैं और कम से कम लागत में ले सकते हैं। यदि हमारी फसल अच्छी होती है तो हमारे पड़ोसी भी हमारी फसल को देखते हैं और चार लोग पूछते हैं कि आपने कौन सी वैरायटी लगाई है। तो किसानों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको चार ऐसी वैरायटी बताऊंगा जिन्हें लगाकर आप अपने गेहूं की फसल से बढ़िया और शानदार उत्पादन ले सकते हैं और कम से कम लागत में ले सकते हैं किसान भाइयों। तो इनके बारे में किसान भाई मैं आज आपको पूरी जानकारी दूंगा कि आप इन वैरायटियों को कब से कब तक बो सकते हैं, इनकी बुआई के लिए कितने बीज की आवश्यकता पड़ेगी, इन वैरायटी की जो फसल है वो कितने समय में पककर तैयार हो जाती है और पकने के बाद ये वैरायटी हमें कितनी पैदावार देकर जाती हैं और इन वैरायटी के अंदर कौन-कौन से रोग आते हैं और किस प्रकार की मिट्टी में हम इन वैरायटी को लगा सकते हैं। किसान भाई, यदि आप मार्केट से जब भी बीज लेने जाएंगे, वैरायटी लेने जाएंगे और आपको पहले से वैरायटी के बारे में पता होगा, जानकारी होगी कि ये वैरायटी ऐसी होती है, ये इतने समय में पक जाती है, इससे इतनी पैदावार मिलती है, तो आप अपनी मर्जी से बीज का सिलेक्शन कर सकते हैं। आपको ज़रूरत नहीं है दुकानदार से पूछने की हमें कौन सी वैरायटी लगानी है। अपनी मर्जी से आप सिलेक्शन कर सकते हैं कि भाई हमें ये वैरायटी चाहिए। आपको केवल देखना है कि वैरायटी ओरिजिनल है या लोकल है, दाना कटा या फटा तो नहीं है किसान भाई। आपको केवल यही चीज़ चेक करनी होती है और आप लाकर उसे लगा सकते हैं और आप उससे शानदार और बढ़िया उत्पादन ले सकते हैं किसान भाइयों। किसान भाई, हमने अपनी पिछली वीडियो में जो जानकारी दी है वो श्री राम सुपर 303 यानी DBW 303, DBW 187, इन वैरायटी के बारे में किसान भाइयों हमने पूरी जानकारी दी है। यदि आप इन दोनों में से कोई सी वैरायटी लगाना चाहते हैं तो आप पिछली वीडियो को देख सकते हैं, उस पर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो किसान भाई, सबसे पहली वैरायटी की यदि हम बात करें तो ये किसान भाई हमने रखी है WH 1270, नई वैरायटी है, 2021 में लॉन्च हुई है किसान भाइयों और बहुत ही पॉपुलर वैरायटी है। पिछले साल इसका बीज भरपूर मात्रा में नहीं मिल पाया, लेकिन अब की बार आपको प्रत्येक दुकान पर इसका बीज मिल जाएगा किसान भाइयों। किसान भाई, यदि हम इसकी बुआई के समय की बात करें तो आप इसकी बुआई नवंबर से स्टार्ट कर सकते हैं और 25 दिसंबर तक आसानी से लगा सकते हैं किसान भाइयों। यदि हम बुआई के लिए बीज दर की बात करें तो आप 1 नवंबर से यदि आप 25 नवंबर तक इसे बो रहे हैं किसान भाइयों तो आपको बीज की मात्रा 40 किलोग्राम प्रति एकड़ लेनी है। यदि आप 25 नवंबर के बाद 25 दिसंबर तक इसे लगा रहे हैं तो आप बीज की मात्रा 50 किलोग्राम प्रति एकड़ लें किसान भाइयों। किसान भाई, यदि हम इस वैरायटी के पकने की बात करें तो यह वैरायटी लगभग 120 से 130 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यदि हम इसकी पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी हमें लगभग 32 से 35 क्विंटल प्रति एकड़ की पैदावार देकर जाती है किसान भाइयों। इस वैरायटी के अंदर कोई विशेष रोग नहीं आता है और किसी भी प्रकार की मिट्टी में किसान भाइयों हम इसे लगा सकते हैं, अर्थात प्रत्येक मिट्टी के लिए यह अनुकूल है, तो आप इस वैरायटी का सिलेक्शन भी कर सकते हैं। दूसरी वैरायटी की बात करें किसान भाइयों तो ये वैरायटी हमने रखी है श्री राम सुपर दो काफ़ी पॉपुलर वैरायटी किसान भाइयों, और पिछले साल इस वैरायटी ने बहुत ही शानदार और बढ़िया उत्पादन दिया है किसान भाइयों। यदि हम इसकी बुवाई के समय की बात करें तो आप इस वैरायटी को नवंबर से स्टार्ट करके 25 दिसंबर तक लगा सकते हैं किसान भाइयों। यदि हम इसकी बुआई के लिए बीज दर की बात करें तो आपको लगभग 45 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी बुआई करनी चाहिए, क्योंकि इसका दाना थोड़ा मोटा होता है किसान भाइयों। यदि हम इसकी फसल पकने के समय की बात करें तो यह वैरायटी 125 से 130 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यदि हम इसकी पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी हमें लगभग 30 से 35 क्विंटल प्रति एकड़ की पैदावार देकर जाती है किसान भाइयों। आप इस वैरायटी का सिलेक्शन भी कर सकते हैं। किसान भाई, तीसरे नंबर पर जो हमने वैरायटी रखी है, ये हमने रखी है किसान भाइयों एच डी बत्तीस छब्बीस। बहुत ही पॉपुलर वैरायटी रही किसान भाइयों, और पिछले साल इनने बहुत ही बढ़िया उत्पादन निकाल करके दिया है किसान भाइयों। यदि किसान भाई हम इसके लगाने के समय की बात करें, इसके बुवाई करने के समय की बात करें, तो आप इस वैरायटी को एक नवंबर से तीस दिसंबर तक आसानी से इसकी बुवाई कर सकते हैं किसान भाइयों। यदि इसकी बुवाई के लिए बीज दर की बात करें तो आपको लगभग 40 से 45 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी बुवाई करनी चाहिए किसान भाइयों। यदि हम इसकी फसल पकने के समय की बात करें तो यह वैरायटी लगभग 120 से 125 दिन में पककर तैयार हो जाती है किसान भाइयों। यदि हम पैदावार की बात करें तो 30 से 32 क्विंटल प्रति एकड़ की पैदावार देकर जाती है किसान भाइयों। आप इस वैरायटी का सिलेक्शन भी कर सकते हैं। इस वैरायटी के अंदर कोई रोग नहीं आते हैं और इस वैरायटी के अंदर किसान भाइयों आपको लगभग तीन से चार सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ती है और किसी भी प्रकार की मिट्टी में आप इसे लगा सकते हैं किसान भाइयों, क्योंकि नई वैरायटियाँ इनके अंदर बीमारियाँ कम आती हैं। किसान भाई यदि हम चौथी वैरायटी की बात करें तो आप डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी इस वैरायटी का सिलेक्शन भी कर सकते हैं। इस वैरायटी का किसान भाइयों हमने पिछली वीडियो में बताया है और इस वीडियो में भी बताने किसान भाइयों ये वैरायटी बहुत ही शानदार उत्पादन रहा है इस वैरायटी का और कम से कम लागत में यह वैरायटी चल जाती है। इस वैरायटी का जो पौधा होता है वो सौ सेंटीमीटर के आसपास होता है, यानी गिरती नहीं है, मजबूत होता है किसान भाइयों, और बाली काफ़ी लंबी और मोटी आती है। यदि हम इसी वैरायटी के बुआई करने के समय की बात करें तो आप इस वैरायटी को किसान भाइयों एक नवंबर से तीस दिसंबर तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों इस वैरायटी की बुआई करने के लिए बीज दर की बात करें तो आपको लगभग 45 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसकी बुआई करनी चाहिए किसान भाइयों। यदि इस वैरायटी की फसल पकने के समय की बात करें तो यह वैरायटी लगभग 120 दिन में पककर तैयार हो जाती है। यदि हम इसकी पैदावार की बात करें तो 30 क्विंटल प्रति एकड़ की ये पैदावार देकर जाती है किसान भाइयों। किसी भी प्रकार की मिट्टी में आप इसे लगा सकते हैं और इस वैरायटी के अंदर भी कोई बीमारी नहीं आती किसान भाइयों। ये इस किसान भाइयों मैंने आपको वैरायटी बताई है, चारों वैरायटी एकदम नई वैरायटियाँ हैं, नई लॉन्च हुई हैं और इनके अंदर कम से कम बीमारियाँ आती हैं किसान भाइयों। तो आप इन चारों वैरायटियों में से कोई सी वैरायटी का सिलेक्शन कर सकते हैं और गेहूं की फसल लगा सकते हैं किसान भाइयों, और अपने गेहूं की फसल से बढ़िया और शानदार उत्पादन ले सकते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों आपको गेहूं की फसल के बारे में या किसी भी फसल के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। मैंने व्हाट्सएप पर नंबर अपने चैनल पेज पर दे रखा है, आप वहां से ले सकते हैं और अपनी फसल का फोटो डालकर किसी भी फसल के बारे में आप कोई भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यदि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.